हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, इसके पहले हम हिंदी व्याकरण में भाग ग्यारह तक कर चुके हैं। आज हम करेंगे हिंदी व्याकरण का भाग नंबर बारह और इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे व्यंजन संधि। अब हम जान लेते हैं व्यंजन संधि किसे कहते हैं। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने पे जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे वाक धन ईस वागीस, सत धन जन सज्जन, उत धन हार उद्धार। व्यंजन का शुद्ध रूप हल वाला रूप जैसे क ख ग होता है। दोस्तों, जब आप व्यंजन का शुद्ध रूप देखेंगे तो उसमें क के नीचे हलंत होगा, ग के नीचे हलंत होगा, ख के नीचे हलंत होगा। चूंकि जो व्यंजन होता है वो कहीं ना कहीं स्वरों का सहारा लेके उच्चारित होता है, लेकिन जब वो स्वर हटा दिए जाते हैं वहां से तो उसके नीचे हलंत आ जाता है। व्यंजन संधि के नियम क्या हैं? वर्ग के पहले वर्ण का तीसरा वर्ण में परिवर्तन, पहला नियम है इसका। देखते हैं, का, का वर्ग में, का वर्ग में, च वर्ग में, ट वर्ग में, ता वर्ग में, पा वर्ग में, ये जो पांचों वर्ग हैं इनका परिवर्तन इनके तीसरे वर्ण में हो जाता है। यानी कि इसको अगर हम एक ट्रिक के माध्यम से समझे, समझे तो तीन पाँच, तीन पाँच एक ट्रिक हमने बनाया है। ये आपका तीन होगा और पांच वाला हम इसके बाद में पढ़ेंगे। तो ये है पहले का तीसरे वर्ण में चेंज होना, यानी कि क का ग में, च का ज में, टा का ड में, ता का द में और प का ब में चेंज हो जाता है। अब का का गा में होने का जो प्रोसेस वो देख लेते हैं कैसे होता है। क दिक धन गज बराबर दिग्गज। दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, दिक का के नीचे हलंत है प्लस ग और ज है, तो दिक का यहाँ पे चेंज हो गया गा में। चूंकि अब गा जो है यहाँ पे का के नीचे हलंत है तो इसलिए ये पूरा का, का जो चेंज होगा वो पूरे गा में ना आके आधे गा में आएगा। दिग्गज, गा पहले से इसमें एक है, एक गा का की जगह पे आया है तो दिग्गज हो जाता है। दिक धन अंत दिगंत। अब यहाँ पे पूछेंगे कि यहाँ पे गा पूरा कैसे आ गया जबकि इसमें अंत है, वो इसलिए क्योंकि दिक धन गंत यहाँ पे का जो है हलंत के रूप में आया है, लेकिन अंत जो है आ एक स्वर है, इसलिए का को वो पूरा कर देगा। तो का जब चेंज होगा गा में तो वो गा पूरा आएगा, दिगंत हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं दिक धन विजय, दिग्विजय। दिक धन विजय में दिग्विजय देखेंगे, का के नीचे हलंत है, वाह है, तो यहाँ पे देखेंगे दिग्विजय होगा, क्योंकि जो का गा में परिवर्तित होगा। अब चूंकि यहाँ पे कोई स्वर नहीं आया है तो वो का आधा गा में ही रह जाएगा, इसलिए वहां पे दिग्विजय गा आधा ही आएगा। वाक धन ईस वागीस, आप देखेंगे ध्यान से वागीस, वाक धन ईस, यहाँ पे वा क, का के नीचे हलंत है, लेकिन उसके उसके बाद जब हम इसको ऐड कर रहे हैं तो ईस से, तो ई एक स्वर है, इसलिए यहाँ पे का का जब गा में परिवर्तन होगा, का भले ही यहाँ आधे रूप में है लेकिन वहां जब जाएगा तो गा पूरे रूप में हो जाएगा, वागीस हो जाएगा। क्लियर? आप देखते हैं च का जा होना, अच धन अंत अजंत। अब ये च अपने तीसरे वर्ण में जाएगा, च छ जा में चला जाएगा तो अजंत हो जाएगा। अच धन आदि अजादि। अब टा का डा हो जाता है, सट धन आनन सडानन। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे टा यहाँ पे आधे रूप में है, क्योंकि ये व्यंजन है, लेकिन आनंद आनंद में सबसे पहले आ जो है एक स्वर है, तो सडानन जब पूरा यहाँ पे डा पूरा हो जाएगा, आ की मात्रा भी हो जाएगी सडानन। सट धन रिपु सडिपु, टा का डा हो गया सडिप में। ता का दा होना, भगवत धन भजन, ता थ दा अपने तीसरे वर्ण में है ना, तीन पांच हमने इसमें आपको बताया ना एक ट्रिक। ये पहला पहला वर्ग जो है, ता वर्ग जो है अपने तीसरे वर्ण में चला गया है, तो भगवत धन भजन, भगवत ता का दा हो जाएगा भजन, भगवत भजन। उत धन योग, ता का यहाँ पे दा होगा उद्योग। सत धन भावना, ता का दा हो जाएगा सद्भावना। अब ध्यान से देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे जब आप देखेंगे चाहे भगवत भजन में, चाहे उद्योग में, चाहे सद्भावना में, सतधन गुण सद्गुण में भी सारे दा दा जो भी आए हैं उन सब के नीचे हलंत लगा है। क्यों लगा है? क्योंकि इनका जब जब ये इनका जो सब संधि हुआ सतधन गुण का, तो यहाँ सतधन भावना का, तो इन इन संधि में जो नेक्स्ट वाला वर्ड था उसमें आपका कोई भी स्वर नहीं है, ना ही भा स्वर है, ना ही या स्वर है, ना ही भा ना गुण गा स्वर है, इसमें से कोई भी आपका स्वर नहीं है, इसलिए इनका ता का दा हुआ तो, लेकिन यहाँ पे वो पूरा दा नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे कोई इसके पहले स्वर नहीं था, तो इसलिए सबके सब हलंत के रूप में ही आएंगे। क्लियर? अब आते हैं पा का बा होना, अप धन ज अब्ज, पा का बा हो जाता है, पा अपने तीसरे वर्ण में जाता है, प फ बा में चला जाता है, तो अप धन ज अब्ज, अप धन धी अब्धि, सुप धन अंत सुबंत।
यहाँ पे देखेंगे पा पूरा हो गया, क्योंकि पा पूरा बा में चेंज हो जाता है। क्यों? पा यहाँ पे आ है ना अंत में आ, तो ये एक स्वर है, ये ये पा को पूरा करके बा बना देगा और हो जाएगा पूरा क्लियर सुबंत। क्लियर? अब हम चलते हैं दूसरे नियम की तरफ, वर्ग का पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में परिवर्तन। दोस्तों इसके पहले हमने पढ़ा था तीन, अब पढ़ेंगे पांच। अब जो क च ट त प, यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण क च ट त प का मेल किसी अनुनासिक वर्ण से हो तो उसके स्थान पर उसी वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है। जैसे हम देखते हैं का का अंगा, यहाँ पे अनु अनुनासिक वर्ण की बात हो रही है। अनुनासिक ना मा ये सब अनुनासिक है। जब हम बोलते हैं तो हम मुंह से जब उच्चारित करते हैं तो वो हमारे नाक से हवा निकलती है, आवाज़ भी नाक से ही निकलती है। ना बोलिए ना मा, तो आपकी आवाज़ नाक से निकल रही है ना, तो वो अनुनासिक वर्ड है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं का वर्ग जो है, का का पांचवा हो जाएगा अंगा, चा का इया, टा का अड़ा, ता का ना और पा का माँ। तो इस तरह से ये अपने पांचवें वर्ग में पांचवें वर्ण में चेंज हो जाते हैं। हर वर्ग का चेंज यहाँ पे पांचवें वर्ण में हो जाता है। का का अंगा में हुआ है। क्लियर? यहाँ तक क्लियर हो गया। हम इसका उदाहरण देखते हैं। जैसे क का अंगा में होना, बक धन मय, वाक धन मय, ध्यान से देखेंगे वाक का के नीचे हलंत है प्लस मय, वांग मय, का का अंगा हो गया है वांग में, टा का अड़ा होता है, टा का अड़ा होना, षट धनमुख षण्मुख, यहाँ पे देखिए टा के नीचे हलंत है इसलिए यहाँ पे आधा अड़ा ही आया है। ता का ना होना, उत धन मत उन्मत, उत धन मत उन्मत, त थ द ध ना, पांचवा वर्ड क्या हो जाएगा? ता का ना हो जाएगा। अब चूंकि यहाँ पे ता के नीचे आपके हलंत लगा हुआ है इसलिए वो आधा ही होगा, तो वो जब आधा होगा तो वो जब चेंज होगा ना में तो आधा ना ही वहां पे आएगा, उन्मत्त। क्लियर? तत् धनमय तन्मय, तत् धनमय तन्मय में आप देखेंगे ता को ना में जब चेंज किया गया तो वहाँ पे उसके आगे जो है स्वर नहीं है मय में, तो इसलिए वहाँ पे तन्मय ही रहेगा, ना पूरा नहीं होगा। चित्त धनमय चिन्मय। क्लियर? जगत धननाथ जगन्नाथ, जगत धननाथ जगन्नाथ, ता जब चेंज हुआ यहाँ पे देखिए ता के नीचे हलंत है, जगन्नाथ, नाथ पहले से ही है, वो ता जो है वहाँ पे आधा ही गया, यानी कि ता का जो चेंज चेंज हुआ ना में वो आधा ही ना जाएगा, क्योंकि यहाँ पे व्यंजन के रूप में है तो व्यंजन व्यंजन में ही जाएगा।
स्वर नहीं है तो ऐड नहीं होगा पूरा, इसलिए वहाँ पे आधा ना ही जुड़ेगा। तो दोस्तों अभी इसमें और भी नियम बा, बाकी हैं जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much. जय हिंद।